अलाहिट्रा कहते हैं कि माइनक्राफ्ट का सबसे ज्यादा फास्टेस वे है ट्रैवल करने का क्या पता यार माइनक्राफ्ट में इससे भी ज्यादा फास्टेस वे हैं जिनके साथ तुम लोग पूरी पूरी बाई सूपर स्पीड के साथ ट्रैवल कर सकते हो तो इसी बात का तो पता करने के लिए भाई मैं ट्राइ करने वाला हूँ आज माइनकाफ्ट के सबसे ज़यदा सूपर फास्ट बेस ट्रैवल करने के जो के तुम्हें अलाइटरा से भी ज़यदा सूपर स्पीड देने वाले हैं और मेरा यह शोड देखने कलए भाई पास के वीलिजlaughs से आएं हैं कुछ वीलिजर्स तो वैलकम है तुम लोगों का और यहां पर पास के ःट पोस्ट से आई हैं कुछ बैलिजर्स भी तो तुम लोगों का भी वैलकम है और जो जो कोई मेरी वीडियो देख रहा है उसका भी वेलकम है तो भाई मैं क्या करने वाला हूँ कि हम लोग जाएंगे लोएस्ट स्पीड से लेकि बिल्कुल एक ताम फास्ट है स्पीड तक तो मुझे पता लाएगा वाई कौन सा ब्लोग जो है मतलब कि कौन सा जो ऐसा त कर सकते हो तो आज यह देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग करेंगे अपने अब्जर्वर के पीछे लगा देंगे कोई सा भी ब्लोक तो लो भाई हमारी मशीन जो बिल्कुल एकदम रेड़ी हो चुके और हम लोग ट्रेवल भी कर रहें लेकिन मतलब कर यह यह मशीन जो है यह हम लोग को टू ब्लोक पर सेकंड देती है जो कि बहुत ही ज्यादा स्लो है मुझे इससे भी ज्यादा फास चाहिए तो इस वाले मशीन को भाई हम लोग देते हैं अभी के लिए एक रैड ब्लोक क्योंकि यह काफी स्लो है तो सेकंड में आ जाता है हमारे पास हमारा स्ट्राइडर रहना भाई वह भागता है फौर ब्लोक पर स्पीड पर तो मतलब कि यहां पर अगर हम लोग रखते हैं एक औरिंज कलर का ब्लोक तो भाई मेरा ठीक रहेगा हमारे पास एक पिक जो के भाई भागता हैं बिल्कुल एक दम नॉर्मन स्पीड पर लेकिन अगर 5 ब्लोक पर सेकेंड हम लोगों के लिए बहुत थोड़ है हम लोगों को इससे भी ज्यादा फास चाहिए तो अब चलते हैं अपने नेक्स मेथर्ड की तरफ हमारा होर्स जो के अगर तुम लोग भागो तो देखो यार काफी डिसेंट भागता है और यह हमको देता है भाई 9 ब्लोक पर सेकेंड जो के अब तक के लिए काफी डिसेंट है मतलब के तुम देखो यार कोई हमको देला है 2 ब्लोक कोई 4 ब्लोक कोई 5 ब्लोक लेकिन हमारे लेकिन हमारे लिए तो यार यह भी बहुत ही ज्यादा स्लो है मतलब कि अलाइटरा की स्पीड तो तुमको पता ही होगी 33 ब्लोक्स या 35 ब्लोक्स पर सेकेंड लेकिन हम लोग को इससे भी ज्यादा फास्ट चाहिए तो यहां पर लगा देंगे दो रैड कलर के ब्लोक और यहां पर इसको कर देंगे हम लोग ठीक है भाई यह तो बिल्कु ठीक है लेकिन यहां पर हम लोग कर देते हैं अपने 3 कलर के ओरेंज ब्लोक्स क्योंकि इसकी स्पीड जाना काफी फास्ट है तो अब चलते हैं भाई अपने next method की तरफ और next method में आता है हमारा भाई new new mob ज यहां मर्जी तक जा सके तो भाई camel हमको देता है total 12 ब्लोक्स पर सेकेंड जो के भाई horse से तो काफी ज्यादा decent ही है मतलब के camel की speed काफी फास्ट है लेकिन अगर यह normal भागे तो भाई थोड़ा बहुत slow है तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे camel के उपर भी लगा देंगे यहां हमारा म्यूल और अब तुम लोग यकीन नहीं करोगे कि हमारे horse से ज्यादा speed मतलब horse और camel से ज्यादा speed रखता है हमारा म्यूल और अगर म्यूल की speed की बात करें तो भाई तुम लोग यहां पर देख सकते हैं यह देता है हमको 14 blocks पर सेकेंड तो अपने म्यूल को हम लोग दे है क्योंकि मतलब तुम देखो इन सबसे ज्यादा faster तो भाई अपना म्यूल रहा चुका है तो अब चलते हैं अपने next method की तरफ ए तो क्या भाई तुम सब को पता है कि हम लोग इन सबसे भी ज्यादा fast भाई खूदी भाग सकते हैं मतलब कि मुझे पता है अगर हम लोग sprint कर के बढ़ जम का बटन दुबाए तो हम लोग काफी fast होते ही हैं लेकिन मैं तुमको आज एक ऐसा तरीका बताने वाला कि जिसे तुम लोग sprint करके भी इतना fast भाग सकते हो ना कि अगर तुम लोग race लगा हो horse, camel और mule से तो भाई तुम लोग उन से ज्यादा fast भाग सकते हो त लग कि इतना भी fast नहीं है यार तो हम लोग को इसके लिए क्या चाहिए होगा हम ब्लू आइस चाहिए होगी मतलब अगर तुमको पता है कि नॉर्मल आइस से ज्यादा स्लिपडी जो होता है ना भाई वो हमारी blue eyes होते क्योंके इसके उपर तुम लोग काफी ज्यादा sleeping feel करते हो और यह देखो भाई बिल्कु लेक्ता मैं चाल भी नहीं रहा लेकिन फिर भी sleep हो रहा हूं तो खेर कोई बात नितो तुम लोग को चाहिए होगा ब्लू आइस और यहां पर यहां पर यहां पर यह वारी spirit जाना भाई हम लोग को देती है 16 blocks per second जो के इन सबसे ज्यादा फास्ट है और इस चीज़ को लिए मैं देने वाला हूं इसको 5 yellow color के blocks यह 6 yellow color के blocks जो के तोड़े ज्यादा है यहां यह सही है 6 yellow color के block जो के काफी ज्यादा भाई तुम लेकिन हम लोगों को तो इन से भी ज्यादा फास्ट वे चाहिए ना भाई ट्रैवल करने का तो इसलिए चलते हैं वह अपने next method की तरफ तो मैं तुमको बताता हूं कि हमारी जो boat with ice आना वो कितना ज्यादा फास्ट भागते मतलब कि तुम लोग यकीन नहीं करोगा यार तुम लोगों को दिखाऊ तो भाई यह देखो अगर हम लोग boat with ice करें तो देखा तुम लोगोंने हम लोग कितना फास्ट आये हैं और यह boat with ice जो है ना भाई तुम लोग को maximum जो है अभी जो हम लोगोंने speed दिखाई यह तुम लोग को maximum 35 to 40 blocks की per speed दे देती है जो कि काफी ज देखे सकते हो कि हम लोगोंने कैसे लगा रखे हैं अब मैं तुमको बताता हूं कि भाई यह जो हमारी minecart है ना यह तुम लोग एगर तुम लोग इसको ऐसे से करके tracks लगा लो ना तो भाई तुमको कितने speed देती है तो यह चीज़ को try करने के लिए सबसे पहले तुम लोग पार सेकेंड की speed बहुत हम लोगों को 35-40 ब्लोक की speed लेकिन हमारी minecart देती हम लोग को यहां पर थोड़ी speed तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं यहां पर लगा देते हैं अपने five blocks ठीक है तो अपने next method को try करने के लिए मैंने के किया मैंने यहां पर थोड़ा से piston लगा जिसके साथ मैंने pressure plate को attach की है अगला हम लोग इसके उपर चड़ाएंगे तो भाई हमाई slime block जाना भाई वह उच्छा लेगा और हम लोग उच्छा कर जाएंगे यहां पर point करके उसके पाई यहां से point करके हम लोग जाएंगे अपने next block की तरफ और यहां से भाई हम लोग की speed जाना हम लोग कितना वागे मतलब कि तुम लोग ने देखा हम लोग हाल की तरह उचलते हुए यहां पर आये हैं और अगर मैं तुमको बता हूँ तो यह हमको देती 18 to 20 blocks per speed जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ी है और इस चीज के लिए हम लोग क्या करते हैं मतलब कि यहां पर लगा की तरफ ओके तो अब बारी आ चुकिए हमारे ट्राइ करने की अलाइटरा की स्पीड यह मैं तुमको बताए चुका हूँ अगर नहीं बताया तो भाई अलाइटरा हमको देता है 33 to 40 blocks के अंदर की स्पीड मतलब कि इसके बीच में कहीं की स्पीड आये लेकिन अगर हम लोग अलाइटरा के साथ अपने फायरवर्क रोकिट को टैच करने तो भाई हमारी स्पीड बन जाती है और भी ज्यादा फास्ट मतलब कि हम लोग को एक बूस्ट मिल जाता है और अगर मैं तुमको दिखा हूँ तो यह देखो भई यू देखा भाई हम लोग कितने मुझ तरीके मैंने तुमको बता है कि हम लोग को इससे भी ज्यादा फास्ट वे डूना है ट्रेवल करने का तो जो कि मैंने डून लिया और मैं तुमको दिखाने भी वाला हूँ लेकिन उससे पहले अपने अलाइटरा को रेट देने के लिए हम लोग क्या करेंगे यहां पर लगाने वा सेकिंड है तो भाई वो तो काफी ज्यादा लाइटरा से भी फास्ट हो लेकिन अब हमारे पास इतना बड़ा ट्रेक नहीं है और जैसे कि मैंने तुमको बोला कि तुम्हारी एजिज लग जाएंगी स्पीड तक पहुंचने के लिए तो फिलाल तो अगर कहें तो डिसेंट को ऐसे बुस्त करते हैं आकि मैं क्या इभाताऊं तुमको और पूस्ट करने की मैं तुमको एक Sud कि यहां पर को बताँगा मैंसे अब तुमको थो यहां धाए शचूर सोकसि बहुत है और अकर तुमको इसकी कि स्वीद बिताऊ तो यह देती हैं आपको 133 डॉक्स पर सेकिं पर फास जो है ना भाई वह हमारा रिप्टाइट 3 वाला ट्राइडेंट है जो कि तुम लोग कहीं भे भी कभी भी यूज़ कर सकते हो लेकिन तुमारे पास होना चाहिए भाई थोड़ा सा वोटर और मैंने तुमको बताया था कि भाई मैं तुमको एक ट्रिक बताऊंगा जि कि रेनी वेदर के अंदर हमारा रिप्टाइट 3 वाला ट्राइडेंट जो होना वह बहुत ही बढ़ी आगाम करता है और इसकी स्पीड को और बूस्ट करने के लिए तुमको अपने लाइटर को मतलब कि तुम लोग अपने ट्राइडेंट को लॉंच करते तो भाई तुमको रेनी वेदर में और तुम्हार पास रिप्टाइट 3 वाला ट्राइडेंट तो फिर तो भाई तुम लोग मास तरीके से उड़ते हुए जल्दी से जल्दी कहीं पर भी आ जा सकते हो जो कि बहुत ही ज्यादा फास्ट वेया माइनक्राफ्ट का ट्राइवल करने का तो इस द लोग देख सकते हैं यहां पर सब कुछ तुम्हें लोगों को नजर आई रहा है कि कौन से चीज ने कितना ज्यादा बढ़िया परफॉर्म किया तो यह थी भाई कुछ चीज हैं जो कि तुम्हें अलाइटरा से भी ज्यादा फास्ट ट्रैवल करने में मदद कर सकती हैं तो उमीद है चैलेंज तुम लोगों को आज का पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को डेट सारे लाइक्स भी हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में